छत्तीसगढ़ प्रदेश में 1-नवंबर-2022 से 31-जनवरी-2023 तक चला धान खरीदी महाभियान मंगलवार 31 जनवरी को पूरा हो गया। तीन महीने में किसानों से एक करोड़ सात लाख इक्यावन हजार आठ सौ अंठावन दशमलव बाईस टन धान खरीदा गया। राज्य बनने के बाद से अब तक की यह रिकॉर्ड धान खरीदी है। शासन का दावा है कि सिर्फ खरीदी ही नहीं, बल्कि कस्टम मिलिंग के लिए मिलर्स ने 90 लाख टन धान भी उठा लिया है। राज्य सरकार ने इस वर्ष 110 लाख टन धान खरीदने का लक्ष्य रखा था। अफसरों के मुताबिक किसानों के हित में हुए फैसलों के कारण उनकी संख्या बढ़ रही है, इसलिए खेती का रकबा भी बढ़कर 32 लाख हेक्टेयर से अधिक हो गया है। इस साल राज्य में चौबीस दशमलव नौ आठ लाख किसानों का पंजीयन हुआ है, जिसमें लगभग दो दशमलव बत्तीस लाख नए किसान शामिल हैं। किसानों को धान विक्रय में सहूलियत हो, इस लिहाज से इस वर्ष राज्य में 135 नए खरीदी केंद्र शुरू किए गए। इससे राज्य में धान खरीदी के लिए 2617 केंद्र हो गए। सामान्य धान दो हजार चालीस रुपये प्रति क्विंटल तथा ग्रेड ए धान दो हजार साठ रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदा। इसी तरह राज्य में धान खरीदी की व्यवस्था पर कड़ी निगरानी के चलते प्रदेश के किसानों ने धान विक्रय किया। धान बेचने के एवज में इस बार किसानों की जेब में बाईस हजार करोड़ रुपए जाएँगे। पिछले साल बीस हजार करोड़ रुपए गए थे, जिससे इस बार की रकम दो हजार करोड़ रुपए ज़्यादा है। किसानों को धान खरीदी के बोनस की किस्तें देने का सिलसिला भी अब शुरू होगा। सरकार ने पिछले साल मोटा धान उन्नीस सौ अड़सठ रुपये क्विंटल खरीदा था, जिसे इस बार दो हजार चालीस रुपये में खरीदा गया। इसी तरह पतला धान भी पिछले साल उन्नीस सौ अट्ठासी रुपये क्विंटल खरीदा था, जिसे इस साल दो हजार साठ रुपये में खरीदा गया। पिछले साल अंठानवे लाख टन धान की खरीदी की गई थी। इसमें से 22 लाख टन संग्रहण केंद्रों में लाया गया था, जबकि इस बार केवल तीन लाख टन ही संग्रहण केंद्रों तक लाना पड़ा, अर्थात करीब 19 लाख टन की ट्रांसपोर्टिंग और लोडिंग अनलोडिंग का खर्च बचा। आइए देखते हैं 100 किलो धान में कितने किलो चावल बनता है। अरवा में 100 किलो धान में सड़सठ किलो चावल बनता है। उसना में 100 किलो धान में अड़सठ किलो चावल बनता है। चावल की पैरा व भूसी से दो दर्जन पावर प्लांट चलते हैं। भट्ठे में ईंट पकाने के लिए पैरा भूसे का उपयोग होता है। राइस ब्रान ऑयल बनता है, इसे कोलेस्ट्रॉल फ्री मानते हैं। टूटा चावल, जिसे कनकी भी कहते हैं, भी अच्छी कीमत पर बिकती है।
कनकी चीन तक जाती है, वहाँ मोमोज वगैरह इससे बनाए जाते हैं। इस तरीके से होगा धान का बंटवारा। इकसठ लाख टन धान केंद्र सरकार के हिस्से में जाएगा। इसमें से 45 लाख टन एफसीआई को भेजा जाएगा। 16 लाख टन राष्ट्रीय खाद्यान्न सुरक्षा योजना के लिए जाएगा। 10 से 12 लाख टन राज्य शासन की खाद्य स्कीमों में जाएगा। सरकार के पास 27 से 29 लाख टन धान बचेगा।